नमस्कार साथियों, अभी जो मैं आपको नेक्स्ट पॉइंट सिखाऊंगा उस पॉइंट का नाम है गैस I पॉइंट। तो गैस I पॉइंट जो है, अभी मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि गैस ओनली पॉइंट कैसे देते हैं, सेम वैसे ही वही वही तरीका है, उतने ही काउंटिंग है, सिर्फ जगह बदल जाती है, ठीक है। तो घुटनों से ऊपर जो हम देते हैं, घुटनों से ऊपर हम देते हैं गैस ओनली, और गैस आई जो हम देते हैं वो घुटनों से नीचे की तरफ देते हैं। तो देखिए किस तरह से देना, पेशेंट को इस तरह सीधा लिटा लेंगे और दो तकिए लगा लेंगे हम इस तरह से, एक तकिया ऊपर आ जाएगा घुटनों से और दूसरा तकिया जो है वो घुटनों से नीचे यहाँ आपके टखने तक आ जाएगा। पंजे वैसे ही रहेंगे बाहर की तरफ, बॉडी एकदम बिल्कुल रिलैक्स रहेगी, ठीक है। और ये जो हमने ये देखना, ये घुटना यहाँ पे है तो घुटने से बचा के, घुटने पे पैर नहीं आना चाहिए, घुटने से बचा के हमने थोड़ा नीचे ला के पैर रखना है। दोनों पैरों को इस तरह से रखेंगे, छह सेकंड के लिए यहाँ पे होल्ड करेंगे, one two three four five six, थोड़ा सा नीचे जाएंगे, one two three four five six, फिर थोड़ा नीचे जाएंगे, one two three four five six. ये आपका हो गया वन गैस आई, ये वन गैस आई हो गया। अगर इसमें ही कई बार ऐसा होता है कि वन गैस आई देना है, सिक्स पॉइंट बनाने हैं, तो वन गैस आई सिक्स वाला अगर कहीं पे लिखा हो तो देखिए उसको कैसे देते हैं वन गैस आई सिक्स वाला। सेम यही प्रोसीजर है, एक ही राउंड में जैसे हम तीन पॉइंट बनाते हैं वन गैस आई देने के लिए तीन पॉइंट देते हैं, तो ऐसे ही वन गैस आई में हम सिक्स पॉइंट देंगे, छह छह सेकंड के छोटे छोटे पॉइंट बनाएंगे। इससे थोड़ा सा नीचे जाएंगे, छह सेकंड होल्ड करेंगे, फिर थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ छह सेकंड होल्ड करेंगे, तीन पॉइंट हो गए, फिर थोड़ा सा नीचे जाएंगे, फिर यहाँ छह सेकंड होल्ड करेंगे, चौथा पॉइंट हो गया, फिर थोड़ा सा नीचे जाके फिर छह सेकंड होल्ड करेंगे, ये पांचवा पॉइंट, और ये फिर थोड़ा सा नीचे जाके होल्ड करेंगे छह सेकंड के लिए, ये वन गैस आई सिक्स पॉइंट यानी कि वन गैस आई सिक्स वाला आपका ये हो जाएगा। तो आपने समझ लिया होगा कि वन गैस आई कैसे देते हैं। अगर केवल वन गैस आई लिखा हुआ है तो सिर्फ तीन पॉइंट बनाने हैं, और अगर वन गैस आई सिक्स वाला लिखा हुआ है तो वन गैस आई देंगे लेकिन पॉइंट सिक्स बनाएंगे उसी के अंदर में, ठीक है। चलिए धन्यवाद।